नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support. दोस्तों, वैसे तो मैं हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड वीडियोस अपने चैनल पे डालता रहता हूं दोस्तों, लेकिन ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है, क्योंकि अगर आप एक घर बनवा रहे हैं, मायने नहीं रखता है कि आपका घर कौन से मिस्त्री बना रहे हैं, कौन से ठेकेदार बना रहे हैं, बस आपको खुद में टेक्निकल नॉलेज होना चाहिए ताकि आप अपने साइट पे विजिट करके आप क्रॉस चेक कर पाओ। आज मैं आपको lapping zone से लेकर के lapping length के बारे में बताने वाला हूं, बेंडिंग मोमेंट, शियर स्ट्रेस क्या होता है, किस तरह से हम इसको देख सकते हैं, क्रॉस वेरी कर सकते हैं। ये चीज़ें दोस्तों आपको मैं इस वीडियो में बिल्कुल आसान भाषा में, टेक्निकली चीज़ तो है लेकिन मैं टेक्निकली नहीं बल्कि अपने आसान भाषा में आपको समझाने की कोशिश करता हूं। दोस्तों यहाँ पे देखिए, जहाँ पे मैंने उंगली रखी है, यहाँ पे जॉगल मरवाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। वैसे ये जो आप कॉलम देख रहे हैं ये भी टेक्निकली हंड्रेड परसेंट सही नहीं है, कहाँ गलती किया गया है ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। बड़ा साइट है दोस्तों, लेकिन फिर भी यहाँ पे इस तरह का गलती किया जा रहा है, तो आप इस चीज़ को ध्यान देंगे, जब आपका घर बनेगा तब इस चीज़ को ध्यान देंगे। दोस्तों सबसे पहले समझ लेते हैं कि लैपिंग होता क्या है। दोस्तों मान लीजिए कि आपका घर बन रहा है, तो एक कॉलम में हम एक सरिया ऊपर तक डालेंगे, अगर सरिये का लेंथ उतना नहीं पहुंच रहा है तो जो सरिया से सरिया को जोड़ते हैं ना, उसी को, वो जो ज्वाइंट होता है उसी को हम लोग लैपिंग बोलते हैं। जिस जगह पे हम लोग जोड़ते हैं उसको, ये देखिए, ये हमारा lapping zone हो गया। lapping zone, ये देखिए हमारा lapping length हो गया, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, lapping length हो गया। मतलब कि एक बार दूसरे बार पे जितना ओवरलैप करेगा, जितना चढ़ेगा दोस्तों, वो हो गया हमारा lapping length. तो एक बार से दूसरे बार पे कम से कम दोस्तों 50 डी आपको एक बार से दूसरे बार पे दोस्तों lapping length रखना ही है, 50 डी। मतलब कि मान लीजिए 16 एम एम का डाया है तो 16 को 50 से गुना करेंगे, जितना एम एम आएगा उतना एम एम दोस्तों एक सरिया से दूसरे सरिया पे दोस्तों चढ़ा हुआ रहना चाहिए। जहां पर लास्ट एंड करेगा हमारा सरिया नीचे वाला, वहां पे दोस्तों ऊपर वाले सरिये में आपको जॉगल मरवाना, मतलब कि जिस तरह से आप देख रहे हैं, मैं आपको फिर से दिखाऊंगा, वो जॉगल टेढ़ा किया हुआ है ना, उसी को जॉगल बोलते हैं, ठीक है। तो वो क्या होता है, और जॉगल हमेशा मरवाएं तो आपको ऊपर वाला जो सरिया रहेगा वो हमेशा कॉलम के अंदर जाएगा। बहुत लोग बाहर करवाते हैं, वो टेक्निकली सही नहीं, अंदर जाना चाहिए। ये चीज समझ गया आप। अब आते हैं कि आप जो कॉलम बनवा रहे हैं उसका lapping zone क्या है, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर lapping zone सही नहीं रहा, आप अगर नीचे में lapping zone दे देते हैं तो आपको मैं बता दूं शेयर स्ट्रेस सबसे ज्यादा हमारा जो कॉलम रहता है उसके नीचे जड़ जो बोलते हैं ना, जहां से कॉलम स्टार्ट होता है वहां पे रहता है दोस्तों। तो वहां पे कभी भी ज्वाइंट नहीं रहना चाहिए।
आप देख रहे हैं जैसे इसमें मैंने गलती बोला था, गलती क्या किया गया है कि सभी का lapping zone दोस्तों एक ही तरफ देखेंगे आप, जितना भी बार है सबका लगभग लगभग जो है वो एक आध इंची के दूरी पे देख रहे हैं कि लैपिंग है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। आप जो है वो लैपिंग अलग अलग बार में अलग अलग जगह पे दें, ठीक है, तब वो ज़्यादा, चूंकि हम ज्वाइंट अगर एक ही जगह दे दिए तो अगर लोड पड़ेगा तो वहीं से कॉलम टूट जाएगा, आप ये भी समझ सकते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। ये हमारा जॉगल हो गया, ये जो टेढ़ा किया हुआ है ये हमारा जॉगल दिया हुआ है, ये हमारा lapping zone है। lapping zone सबसे सेफ रहता है एल बाई टू। मान लीजिए कि दस फीट का आपका कॉलम है तो जो एल बाई टू मतलब लेंथ दस को अगर दो से भाग देते हैं, पाँच फीट जो आएगा ना, पाँच फीट में आप लैपिंग यानी कि ज्वाइंट दे सकते हैं, वो सबसे अच्छा रहता है, क्योंकि बेंडिंग मोमेंट मोमेंट वहां पे जीरो रहता है दोस्तों। वहां से कॉलम मुड़ने का जब भी टूटेगा तो नीचे से टूटेगा नहीं तो ऊपर से टूटेगा, बीच से कॉलम दोस्तों बहुत ही कम टूटता है। तो ये चीज़ आप ध्यान देंगे कि जब भी ज्वाइंट देना हो कॉलम के बीच में देंगे, नीचे एल बाई फोर और ऊपर एल बाई फोर, यानी कि बारह फीट का आपका कॉलम है तो एल बाई फोर करेंगे तो तीन फीट नीचे और तीन फीट ऊपर छोड़ कर ही आपको जो है वो लैपिंग यानी कि ज्वाइंट प्रोवाइड करवाना है, जॉगल मरवाना है, ये चीज़ ध्यान देंगे। और एक ही जगह आपको जो है वो लैपिंग नहीं प्रोवाइड करवानी है। जैसे कि आप मान लीजिए चार रॉड है एक कॉलम में, चार बार आप दिए हैं, तो जो आपका तिरछा तिरछा वाला है ना वहां पे दोनों को एक लेंथ का रखिएगा और जो आमने सामने वाला है दोनों तिरछा में उसको दोस्तों दोनों कॉर्नर को एक साइड रखिएगा। क्योंकि एक ही जगह अगर मान लीजिए कि एक ही साइज का रखिएगा तो लोड पड़ेगा तो वहां से वो आसानी से टूट जाएगा। वैसे कॉपी में पेज में मैं आपको बताता तो ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आता। वैसे मैंने अपने तरफ से पूरा कोशिश किया है कि आपको बिल्कुल जो है वो तरीके से समझा दिया जाए। और वैसे अगर कोई दिक्कत है, मैंने lapping zone आपको बता दिया, lapping length बता दिया, कहाँ पे लैपिंग नहीं प्रोवाइड करना है ये बता दिया, और जोगल किस तरह से मरवाना है वो भी मैंने बता दिया है। अब कोई दिक्कत है, कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और ये वीडियो कैसा लगा आप अगर घर बनवा रहे हैं कमेंट बॉक्स में दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।